विश्यक मिश्रा और आज के वीडियो में हम लोग यार पढ़ने जा रहे हैं क्लास 11 के मैस का 1st चप्टर सेट तो अगर आप सीबेसी के बच्चे हो तो यह पूरी तरीके से आपके लिए नया टॉपिक होगा आपने पहले इस टॉपिक को कभी देखा भी नहीं होगा तो या चुर्ण के आप पूरी तरीके से यूट्लेस कर पाओगे एक बार अगरो की वर्म अकौनसे डिफिनीचन हैं कौनसे फॉर्मूला यूज हो हैं एक बार कम से ओवो देख लो आपको यह वीडियो पूरी तरीके से भलफूल लगेगी दूरी बात है वीडियो के एंड में सा के बारे हैं खुल के डिसकॉस करने वाले हैं सो विदाओर वेस्टी टाइम चली वीडियो शुरू करते हैं सेट्स तो सबसे पहले हम लोग देख लेते हैं कि इस ट्रॉप्टर में हम लोग क्या-क्या पढ़ने जा रहे हैं तो सबसे पहले आता है प्रायर नालेज तो इस टाटर में कॉनकों से प्रिविस नालेज आपको ज़रूर आते हैं मैं अभी आपको बता दूगा तो आप पहले से उसको एक बर रिकॉल कर लेना ठीक है उसके बाद आता है सेट एंट्स रिप्रेजेंटिशन तो सेट क्या होता है किस तरीके से उसको डिप्रेजेंट किया जाता है तो उन सबके बारे में हम लोग डिटेल में यहां पर समझेंगे उसके बाद आता है different types of sets, कितने type के set होते हैं, उनके definition क्या होते हैं, उनके example क्या है, सबकुछ हम लोग समझेंगे एक बार ठीए, उसके बाद है concept of subset, subset क्या होता है, उसका detail में हम लोग analysis करेंगे, उसके बाद है subset of real numbers, real numbers में subset क्या होता है, number system में किस तरीकिस हम लोग implement करते हैं उसके बार भी हम लोग समझेंगे, उसके बाद है intervals as a subset of R, R याँ पर real number है, ठीक है, तो intervals क्या होता है subset में, closed interval, open interval, हम उसको detail में समझेंगे, उसके बाद है power set and universal set, ये दोनों क्या चीज़े हैं, इनको भी हम लोग अच्छे से समझेंगे, उसके बाद है when diagram to represent set, किस तरीके स set को हम लोग in diagram में represent कर सकते हैं, उसके बाद है operation of set, set के operation क्या क्या होता है, उसके हम लोग detail में समझेंगे, concept of the union and intersection, union and intersection का सारा detailed concept हम लोग समझना है, बहुत important topic है, उसके बाद है differences of set, किस तरीके से हम लोग set को subtract करते हैं, उसका भी एक operation है, उसके बाद है complement of the set and its property, set का complement क्या होता है, उसके properties क्या क्या होता है, उसको भी हम लोग detail में आपर समझेंगे, उसके बाद है practical problems of union and intersection, यहाँ पर practical operation union and intersection का किस तरीके से हम लोग solve कर सकते हैं, उसको भी हम लोग detail में आपर समझने वाले हैं, ठीक है, चलिए हम लोग देख लिए थे इसका prior knowledge, यह totally एक नया concept के सबसे पहले तो यहाँ आपको when diagram को थोड़ा से knowledge previously होना ज़रूरी है, एक बार देख लेना, उसके बार देख लेना, लेकिन यहाँ पूरा chapter analytical concepts के उपर depend है, जितना ज्यादा आपका analytical power होगा, उतना ज्यादा आप इस chapter को अच्छे से कर पाऊगी, set and its representation, तो शुरुवात करते हैं इसके definition के साथ, a set is a collection of well-defined and well-distinguished object, एक set एक collection होता है, आप इसको एक group की तरह समझ सकते हो, जिसमें हमेशा well-defined और well-distinguished object होता है, ठीक है, अब यह well-defined और well-distinguished object होता क्या है, इसका मतलब क्या है, For example, मैंने आपसे कहा कि आपके class के group बनाओ, जिसमें सारे के सारे लंबे होने चीए, चीक है, अब आप यह group नहीं बना सकते हैं, क्योंकि मैंने data को collection करते समय, आपको कोई भी well-defined नहीं किया, कि लंबा कितना होना चीए, अगर मैं आपसे कहूँ कि आपको group बनाने उन बच् कर सकते हो कि कौन से odd number less than 100 होते हैं, उसके बाद आता है, the reverse of India, गिने चुने हैं, तो वो भी well-defined के अंदर ही जाएगा, कि आपको कुछ data दे दिया जाएगा, और आपसे पूछा जाएगा, कि यह set होगा, कि नहीं होगा, इससे सिरे आपको यह चक करना है, कि जो data दिया गया के set को represent करते हैं, यहां पर और एक example ले रहते है, मैं capital A को जैसे के ले रहा हूँ, set of all students who are, who secure more than 90%, तो आपकी class में, यह well-defined हो गया, the elements of the letter are represented by small letter, small x, small b, small c, जितने भी elements होते है, elements का मतलब है, उस set के अंदर जितने भी चीज़ें आ रही है, और जब हम इसको set में represent करते है, तो generally हम लोग set में, इन elements को small letter से represent करते हैं, उसके बाद है, if A is an element of capital X, एक set है X, जिसका small a एक element है, तो हम लोग कह सकते हैं, A belongs to X, और अगर मैं कहूँ कि B जो है, वो set X का element नहीं है, तो मैं उसको लिख सकता हूँ कि B does not belongs to X, पर इन दोनों का एक अलग-अलग, लेकिन इन द belongs to के लिए epsilon का use किया जाता है, यहां पर जैसे कि मैंने लिखा है small a belongs to capital X, उसी तरीके से अगर आप epsilon की ऊपर एक line किश देते हो, तो does not belongs to का representation करता जाता है, तो small b does not belongs to capital X, आप इस तरीके से लिख सकते हो, एक set को generally हम लोग दो तरीके से represent कर सकते हैं, पहला है यार, roaster form और tab tabular form, दूसरा है set builder form, tabular form, इस form में क्या करते हैं हम लोग यहां है, जितने में elements होते हैं, उनका हम लोग curly brackets के अंदर लिखते हैं, और सारे के सारे elements comma के साथ separated होंगे, तो एक मैं set ले रहा हूँ यहां पर example के तोर पर, जिसमें odd natural number होंगे less than 10, तो मैं इसको किस तरीके से तो इसमें क्या होता है, हम एक set को x के तरह की से represent करते हैं और उसके सामने उसका हम लोग definition लिखेंगे, और यह जो हम लोग property उसका definition जो भी लिखेंगे, वो हर एक element के property को define कर रहा होगा, ठीक है, example के तोर पर हम देख लेते हैं, अगर मैं कहूं कि v एक set है, जिसको मैंने already roster form मैं लिख रखा है, a, e, i, o, u, अब इसको आपको set builder form में किस तरह की से लिख सकते हो, v is equal to set of all x such that x is a vowel in English alphabet, यहाँ पर सीथा सीथा property describe कर दिया, तो इस तरह की से हम लोग या set builder form को represent कर सकते हैं, अब आता है different types of set थी है, पहले आता है empty set, एक set जिसमें कोई भी element ना हो, उसको हम लोग empty set बोलते हैं, इस set को हम लोग null set और void set भी बोलते हैं, example के तोर पर आपको बता हूँ, कि एक set है जिसमें, एक natural number होगा, जो one से बड़ा होगा, two से छोटा होगा, तो इस set के अंदर कोई भी element नहीं होगे, तो इसलिए हम इस set को empty set बोलेगे, इसको हम लोग 5 के साथ रिप्रेजन करता हैं, यहाँ पर आप देख सकते हो, five का symbol, या फिर empty curly bracket से भी रिप्रेजन कर सकते हैं, उसके बाद है single turn set, एक set जिसमें सिर्फ और से एक element होगा, उसको हम लोग single turn set बोलते हैं, जैसे कि यहाँ पर दिया गया है, curly bracket के अंदर सीख एक element 12, तो इसको हम लोग single turn set बोलेंगे, उसके बाद दता है finite set, एक set जिसके elements को हम लोग गिन सकते हैं, उसको हम लोग finite set बोलेंगे, example की तोर पर, a set of all the days in a week is a finite set, क्योंकि यहाँ पर हमें number of days पता है, जिस set में 0 element होगे हैं, उसको भी हम लोग finite set के अंदर ही गिनेंगे, इसके empty set भी एक finite set ही होगा उसके बाद रहता है infinite set, एक ऐसा set जिसके elements को हम लोग गिन नहीं सकते हैं, जैसे कि set of all the integer represented by, यहाँ पर मैं रहे dot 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 दिया गया है, मतलब हम लोग 3 dot के साथ represent करते हैं, जो पूरे का पूरे set को अच्छे से represent कर सकते हैं, यहाँ पर आप clearly देख सकते हैं, यह set हमारा पूरे का हर एक element दूसरे set में भी present हो, तब हम उन दोनों को equal set बोलेंगे, ठीक है, order यहाँ पर matter नहीं करता है, ध्यान देने वाली बात है, example के तौर पर A में 1, 2, 3 है और B में 3, 1, 2 है, तो हम लोग कह सकते हैं कि set A is equal to set B, अब आता है concepts of subset, subset क्या होते हैं, पहले हम उसको देख लेते हैं, आप imagine करो, X, एक set है, ठीक है, जिसमें आपके school के सारे बच्चे आते हैं, Y, एक set है, जिसमें आपके class के सारे बच्चे आते हैं, अब ध्यान देनी वाली बात है, कि Y के जितने भी elements होंगे, वो सारे के सारे X में present होंगे, तो हम कह सकते हैं, कि Y is a subset of X, अब subset का symbol every element of A is also present in B, A के जितने भी elements हैं, अगर वो B में present हैं, तो हम लोग कह सकते हैं, कि A is a subset of B, example के थोर पर हम देख लेते हैं, N एक natural number है, और Z एक integer है, अब जितने भी natural number हैं, वो सारे के सारे integers होते हैं, तो हम लोग कह सकते हैं, कि capital N is a subset of Z, दूसरे तरीके से आप समझ सकते हो, क तो अगर A is a subset of B, तो आप कह सकते हो कि small a एक element है A का, तो small a capital B का भी element होगा, जिसको आप इस तरीके से लिख सकते हो, कि A is a subset of B, if small a belongs to A, this implies small a belongs to B, आपो चीज़े धिरे-धिरे समझ में आ जाएंगे, उसके बाद आता है, A is not a subset of B, we can write it as A not subset of B, not subset का symbol है आप देख सकते हो subset के उपर एक line खीचागे है, उसके बाद आता है, if A is a subset of B and B is a subset of A, then A is equal to B, अगर A subset of B होगा, अगर A के सारी element B में होगे, और B subset of A होगा, B के सारी element B A में होगे, तब हम उसको equal set ही बोलेंगे, उसके इसमें A is equal to B हो जाएगा, अब देखो, for example मैं लेता हूँ A एक set है, ज नहीं आ रहे होगी, A के जितने भी element है, वो A में तो जरूर present होगे, इसलिए हम लोग ये कह सकते हैं, कि A is a subset of itself, यानि हर एक set अपने आपका भी एक subset होता है, और अग चीज़ यार, as empty set has no element, null set is subset of every set, अब null set में कुछ भी नहीं है, तो उसको भी आगर आप समझो, तो वो एक subset बन जाता है, कोई भी set का, अब आता है subset of real numbers, तो real numbers के अंदर जितने भी numbers हैं, उसको हम लोग subset के साथ किस तरीक से relate कर सकते हैं, हमें यासे के पाता है, natural number को हम लोग capital N के साथ रिप्रेजन करते हैं, ये infinite set है, 1 से लेकर के infinity तक, ठीक है, similarly हम लोग integer को capital Z के साथ रिप्र रिप्रेजन करते हैं, जितने भी real number है, उसमें से अगर हम लोग rational number को निकाल दें, तो हमें बागी के बागी सब इस rational number मिल जाते हैं, तो यहां पर हमें कुछ number system मिल गए, अब हम लोग अगर capital N, capital Z, capital Q को consider करते हैं, तो N is a subset of Z and Z is a subset of Q, ठीक है, क्योंकि जितने भी natural number हैं, वो सारे के सारे integers होते हैं, और जितने भी integers होते हैं, वो सारे के सारे rational number होते हैं, उसके बाद आता है, कि जितने भी rational number होते हैं, वो सारे के सारे real number होते हैं, इसलिए हम लोग कह सकते हैं, कि Q is a subset of capital R, यहां पर R हमारा real number है, उसके बाद है, T is a subset of R, जितने भी irrational number हैं, वो भी सारे के सारे real number के अंदर ही आते हैं, लेकिन जितने भी natural number हैं, वो सारे के सारे irrational number नहीं हैं, इसलिए n is not a subset of t, अब आता है intervals as a subset of r, तो r यहाँ पे real number है, पहले यह समझना ज़रूरी है कि यह interval होता कि है, interval एक तरीके का set है, जिसके extreme points के बारे में हमें पता ह अब यह दो extreme points जो हैं, उसके बीच में जो भी number आ जाते हैं, वो इस set के elements बजाते हैं, तो intervals generally दो type के होते हैं, पहले होते हैं यार open intervals, अगर मैं a और b दो number लेता हूं, जो दोनों के दोनों real numbers हैं, और यहाँ पर a जो है वो b से छोटा है, such that जो y है, वो a से बड़ा है और b स रखा गया है, ठीक है, तो इसके बीच में जो भी elements होंगे, वो सारे के सारे इस set के अंदर आएंगे, ज्यान देनी बहरी बात है, कि यहाँ पर a और b included नहीं है, इस type के set को हम लो open interval बूलेंगे, तो इस type के set को हम लो parenthesis bracket से denote करते हैं, आप देख सकते हो हैं पर, दिखाय गय उसके बाद आता है closed interval, इस set में दोनो extreme points को हम लो include कर रहा है set के अंदर, इसलिए हमने यहाँ पर square bracket का use किया है, it consists of all the elements x, such that x is greater than equal to a and less than equal to b, अब इसके अलावा भी दो और तरीके के intervals आते हैं, पहला कैसे यार, open interval from a to b, including a and excluding b, मतलब a include होगा और b exclude होगा, जो exclude होगा, जो exclude bracket लगाते हैं, और जो include होता है, उस पर हम लो square bracket लगाते हैं, next है open interval from a to b, including b and excluding a, तो यहाँ पर a exclude होगा और b को हमने include कर दिया, यह दो type के extra थे, इसको आप समझ लेना, उसके बाद आता है power set and universal set, तो यह दो क्या चीज़ है, power set, the collection of all the subset of set a is called the power set of a, it is denoted by pa, in pa every element is a set, तो power set का मतलब क्या है, यह एक ऐसा set है, जिसमें एक set के सारे subset का collection है, जैसे कि मैं अगर a एक set लेता हूँ, उसके जितने भी subset होगे, उन सभी को अगर हम लोग एक set के अंदर रखते हैं, तो उसको हम लोग power set बोलेंगे, example देख लेता है, मैं एक set ले रहा हूँ, जिसके दो element है 1 और 2, तो सबसे पहले हम इनके subset देख लेते हैं, पहले तो आज आता है 5, एन नल set, दूसरा आता है 1, उसके बाद आता है 2, और उसके बाद एक ultimate, एक हुद, मतलब 1 और 2, यह चार हमारे subset आ गया, तो जो power set होगा एका, उसमें यह चारो के चारो element होगे, तो उसको हम लोग universal set, universal set is the collection of all the objects in a particular context or theory, it is denoted by you and all other are subset of universal set, तो यह universal set को किस तरी की समझ सकते हो, आप किसी भी चीज का analysis कर रहे हो, जैसे कि number system का, तो उसका सबसे जादा, मतलब extreme point पर हम real number तो जा सकते हो, तो यह real number जो है, वो हमार universal set बनेगा, for example, आप human population पर कोई एक experiment कर रहे हो, for example, देख र तो इसका universal set होगा, वो पूरे की पूरे world का population हो जाएगा, इसका मतलब universal set के अंदर सारे set आ जाते है, इसके सारे के सारे set, universal set के subset होते है, अब देख लेते है, when diagram to represent set, तो when diagram से हम लोग किस तरीके से set को represent कर सकते है, सबसे पहले हम लोग universal set देख लेते है, उसको generally हम लोग rectangle की form में represent करते है, ठीक है, अब universal set में यहाँ पर दुवारा बना रहा हूँ, अब उसके अंदर हम लोग कुछ set बनाएंगे, तो उसके अंदर ही सब कुछ आएंगे, बाहर कुछ नहीं आने वाला, तो rectangle के अंदर में एक circle बना रहा हूँ, एक set है, कोई वे एक और उसकी एक element है अब बाहर कुछ elements हैं, और उसके अंदर और एक set है, जिसके अंदर 1 और 3 दोनों के दोनों आते हैं, ठीक हम उसको नाम दे देते हैं A और B, अब यहाँ पर आप देख से तो clearly कि A जो है वो B के अंदर है, इसलिए हम कह सकते हैं कि A के जो भी element होंगे, वो B का भी एक element है, इस किस तरीके से draw करते हैं, intersection किस तरीके से draw करते है, universal set क्या होता है, subset कैसे driven आते हैं, यह सारा एक बार practice कर लेना, आपको बहुत सारे books में इसको मिल जाएगा, अब आता है operation of set, तो अगर मैं दो set assume कर रहा हूं A और B, उसके ओपर हम लोग जनरली तीन टाइप के operation कर सकते हैं, पहला आता है union of set, उसके बाद आता है intersection of set, और उसके बाद आता है differences of set, तो यह तीनों की तीनों हम लोग detail में पढ़ेंगे, उनका vein diagram, properties, सब कुछ अरे हम लोग detail में पढ़ेंगे, कहला आता है union of set, तो इसका मतलब क्या है, let A और B, दो set है, union of A और B एक ऐसा set होगा, जिसमे A के सारे element, B के सारे element, और common elements को भी include किया जाएगा, लेकिन common elements को सिर्फ और सिर्फ एक पर लिखा जाएगा, यह ध्यान देने वाले बात है, common elements को दो दो बार लिखने से गज़त हो जाएगा, major mystery यहीं पर होता है, union का symbol आप यहाँ पर देख सकते हो, U की तरह दिखता है, ले union B, और आप union का symbol यहाँ पर देख सकते हो, तो इसका पर हम लोग एक real definition देख लेते है, union of two set A and B is a set C which consists of all those elements which is either in A or in B, तो यहाँ पर हमें एक word मिल गया, keyword यहाँ पर है, और, ठीक है, इस पर ध्यान देना यहाँ बहुत important है, the union of A or B, एक C एक ऐसा set होगा, जो union होगा A or B का जिसमें सारे elements होगे, जो present होगे, either in A or in B, either वो A में present होगे, या तो फिर B में present होगे, और का मतलब, including those which are present in both, मतलब, दोनों में जो present है, उनको भी हम यहाँ पर लिखेंगे, अब उपर के definition का हम लोग सिंबॉलिकरी इस तरीक से लिखते हैं, A union B is a set of all X, such that X belongs to A, और X belongs to B, एक बार इसका Venn diagram देख लेते हैं, यह universal set है, इसके बाद A और B दो set है, यहाँ पर आप देख सकते हो, अब दो circle है, वो circle के अंदर का area जितना भी आ जाता है, वो सारा का सारा A union B रिप्रेसेंट करता है, इसके बाद आता है intersection of set, पर इसका definition देख लेता है, intersection of two set A and B is a set of all those elements which belongs to both A and B, तो यह एक ऐसा set है, जिसमें जो common elements होगे, वही सिर्फ included होगे, तो यहाँ पर हमारा keyword जो है, वो and है, वहाँ पर हमारा और था, A और B और यहाँ पर A and B, यह keyword से याद रखना है, question है आपको, इसी के साथ relate करके आपको इक question वाना न पढ़ता है, तो यह सारे keywords यह थोड़ा समझ ले रहा है, symbolically हम इसको इस तरीके से लिखता है, inverted U, ठीक है, उसी तरीके से दिखता होगा, और इसका आप लिख सेकते हो, set of all X is that, X belongs to A and X belongs to B, अगर हम Venn diagram देखे हैं, मैंने पहले इसको universal set बना दिया, उसके बाद दो set बना है, और यहाँ पर जो common area है, वो ह इकल टू A union, B union C, associative property यहाँ पर use हुआ है, उसके बाद आता है, A union null is equal to A, यह identity element है, फाई का किसी के साथ भी union अगर आप कर देते हो, तो वही element वापस आपको मिल जाएगा, उसके बाद आता है, A union A is equal to A, उसके बाद आता है, U union A is equal to U, इसे हम law of union भी कहते हैं, अब आता है properties of intersection, बाद आता है, A intersection B is equal to B intersection A, commutative law, उसके बाद आता है, A intersection B intersection C is equal to A intersection B intersection C, बस bracket का पर राख है, associative law, उसके बादे A intersection 5 is equal to 5, एक नल, इसे हम law of identity element भी कहते हैं, उसके बादे A intersection A is equal to A, at last, A intersection B union C is equal to A intersection B union A intersection C यह last वाला थोड़ा से important है जहां से देखना इसे distributive law भी कहते है अब आता है differences of set तो difference of set A and B अगर उनका order इसी तरह के से रखो मतलब A minus B अगर करते हो तो उसका मतलब एक ऐसा set बनेगा जिसके सारे के सारे elements सिर्फ और सिर्फ A में होंगे कुछ भी उसमें B का नहीं होगा symbolically हम लिख सकते हैं कि A minus B is equal to set of all X such that X belongs to A and X does not belongs to B अगर आप Vendagram में देखो तो यह कुछ इस तरह के से दिखेगा यह green वाला region यहाँ पर जो दिख रहा है वो आपको A minus B है क्योंकि यहाँ पर सारे के सारे elements सिर्फ और सिर्फ A में present है उसके वाज़ाता है complement of set and its properties तो पहले समझ लेते है complement of set होता क्या है let U be the universal set and A be a subset of U then the complement of A is the set of all elements U which is not content the element of A तो देखो universal set मेंने U एक लिया है और उसका सिर्फ और सिर्फ और सिर्फ अगर हम A के set की बात करें A तो A complement का मत्तब यह होगा कि तो ऐसे elements जो U में है जो A के अंदर included नहीं है वो A complement कहलाएंगे symbolically हम लिख सकते है A complement को इस तरीके से A dash लिखते है हम लो उसका मतलब होता है A dash is equal to set of all X such that X belongs to U and X does not belongs to A अब उसका कुछ properties देख रहे हैं ठीक है complement law कहता है A unit A complement is equal to U जाहर से बात है A और जो A में नहीं है उन्दोन को अगर हम मिला देते हैं तो हमको universal set मिल जाएगा उसके बात है D Morgan's law बहुत important law है बहुत important law यार इसको मतलब याद कर ले ना ठीक है A union B complement is equal to A complement intersection B complement और otherwise A intersection B complement is equal to A complement union B complement इस चीज़ को यार आप Venn diagram में बहुत आसानी से समाझ सकते हो मैं इसको लंबा खेंच नहीं रहा हूं उसके बात है law of double complement A complement whole complement is equal to A होता है उसके बात है law of empty set and universal set Null set का complement is equal to U and U का complement is equal to Null ये तो जाहिज सी बात है अब आता है practical problems of union and intersection तो यहाँ पर आपको word problems दिये जाते है समझ करके symbolically आपको represent करना है और उसके बाद question को solve करना है तो उसके लिए कुछ basic formulas आपको discuss करना बहुत ज़रूरी है तो अभी मैं सिर्फ और से आपको formula बताऊंगा जब आप question solve करोगे जितना ज़्यादा question solve करोगे उतना ज़्यादा आपके लिए अच्छा है क्योंकि आपको language को symbolical formula convert करना पहले सीखना होगा मैं इसी analytical power की बात कर रहा था जितना ज़्यादा आप analyze कर पाओगे उतना ज़्यादा अच्छा से आप interpret कर पाओगे शुरुआत करते हैं इस डाइग्राम से डाइग्राम समझो यार एक universal set है यहां पर दो set बनाया है अंदर A और B यहां पर मैंने तीन region दिखाए हैं A-B, B-A और यहां पर A intersection B अब इन तीनों को अगर हम add करते हैं तो हमें मिलेगा A union B इतना basic कम से कम समझ जाओ universal set दो set है A और A-B यह वाला region, B-A यह वाला region और B यह वाला region A intersection B तीनों को अगर हम मिलाते हैं तो हमें मिलेगा A union B तो एक चीस समझो यार अगर A और B तोनों disjoint set होता है disjoint set मतलब दोनों में कोई भी element common नहीं होता तो सीधे सीधे हम लिख सकते थे कि A union B will be equal to A plus B इसका मतलब number of element in A union B will be equal to number of element in A plus number of element in B यहां पर number का important hierarchy है कितने elements है वो important है तो in general अगर हम लोगs generalize कर देते हैं कि वो A और B दोनों disjoint set नहीं है तो हमारा जो formula है वो कुछ इस तरीके से बनेगा तो हम लोग यहां पर कह सकते हैं कि A union B जो होता है अब diagram में देखकर कि ही बता सकते हो कि N of A minus B plus N of B minus A plus N of A intersection B यह तीनों को हमें sum करना था बस अब हम इसको एक simplest form में convert करेंगे अब जो मैं दोनों अब एक side में RHS के side में minus N A intersection B plus N A intersection B डाल रहा हूं ठीक है तो इससे होगा क्या जितने भी N A intersection B हैं उनको हम लोग एक correct form में लिख लेते हैं ठीक है अब यहां पर आप देख सकते हो N of A minus B plus N of A intersection B इसके पास एक A intersection B आ गया और दूसरे बाले N B minus A plus N of A intersection B एक side आ गया बचा हमेरे पास minus N A intersection B अब आप इसको अगर ध्यान से देखो तो N of A minus B उसके साथ अगर हम लोग एड करते हैं N of A intersection B तो हमें मिल जाएगा N A यह set A को complete कर देता है ठीक है ना दूसरे यहां प तो हमें B मिल जाएगा ठीक है तो यहां पर आप clearly एक equation बना सकते हो कि N of A union B is equal to N of A plus N of B minus N of A intersection B यह बहुत important formula है अगर यहां पर दो सेट की जगा पे तीन सेट होते तो मैं उसको derive नहीं कर रहा हूं उसका derivation आपको NCRT book में मिल जाएगा मैं सिर्फर सिवा आपको formula बता देत is equal to N of A plus N of B plus N of C तीनों के तीनों individually आपको add करना है minus तीनों के तीनों को intersection निकालना है minus A intersection B minus B intersection C minus A intersection C plus सभी का intersection एक बार add करना है plus N of A intersection B intersection C किस तरीके से यह formula आया है उसको आप NCRT book से refer कर सकते हो एक छोटा सा नया concept है है वो जाना बहुत ज़रूरी है Cartesian product of set इसका detail आपको class 12 में मिल जाएगा लेकिन यह थोड़ा से important topic तो इसलिए मैं आपको पढ़ाना ज़रूरी समझा तो let A और B दो non empty set हम लों ले लेते हैं ठीक है तो Cartesian product का मतलब क्या होता है a set of all order pair order pair मतलब एक order pair में होंगे pair में होंगे pair में होंगे पस ठीक है pair में होंगे A और B such that जो A होगा small A होगा वो capital A वाले set का element होगा और जो small B होगा वो capital B set का element होगा और इस order pair को हम लोग, जब हम लोग set के form में लिखते हैं, तब हम लोग उसको Cartesian product बोलते हैं, इसको हम लोग A x B के साथ denote करते हैं, तो यहाँ पर A x B is equal to order pair AB such that A belongs to capital A and small b belongs to capital B, तो यहाँ पर हम लोग के example देख लेता हैं, capital A मैंने एक set लिया है 1, 2, 3 और B एक set लिया है AB, अगर मैं यहाँ पर Cartesian product निकालूं AB का, तो मुझे क्या करना होगा, एक order pair लिखना होगा, जहाँ पर पहले आएगा A, यानि set A का element, उसके बाद small b, यानि capital B का set का element एक आएगा, त उसके बाद 2, 2 के साथ small a, 2 के साथ small b, 3 के साथ small a, 3 के साथ small b, इस तरीके से A क्रॉस B हम लोग लिख सकते हैं, अब अगर दूसरी बात हम देखें कि B क्रॉस A भी तो सेम ही होना चाहिए, लेकिन यहाँ दोनों के दोनों पूरी तरीक से different होगी, ठीक है, तो इसमें कभी भ गलती मत करना, A क्रॉस B कभी भी B क्रॉस A नहीं होता है, तो B क्रॉस A क्या होगा, A के साथ A, A के साथ 1, A के साथ 2, A के साथ 3, उसके बाद B के साथ 1, B के साथ 2, B के साथ 3, तो दोनों में बहुत ज़्यादा difference है, कार्टिशन प्रड़क्ट दोनों का पूरा अलग है, बिल एक्सरसाइस और मिसलैने सिक्सेस के सारे कोशन सॉल्फ कर डालो, अगर आपको किसी पटिकुलर टॉपिक में भी कोई डाउट रह जाए, तो यार नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको डीटेल है लेटन नोट मिल जाएगा, बहुत ही सिंपल लाइगमेंज में है, अपना टॉपिक डूपिक में अगर आपको कोई डाउट है तो वो टॉपिक डूपिक डूपिक पर जाओ, उसको खोलो पढ़ो, सब कुस समझ में आ जागा, क्लियर पूरी तरीकिस हो जाएगा, एक्जामपल के साथ सब कुस समझाया गया है, अब निचे डिस्क्रिप्श अगर आपको फिर आपको थोड़ा हाईर लेवल सोजना पड़ेगा, उसके लिए आप मैंने एक क्वेशन सेट बनाया, इज़ आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहां पर मैंने सिर्फ और सिर्फ एंटर्स लेवल फोकस किया, सेट का हायर लेवल का कर देना, बिल्कुल भी कंपलसरी नहीं है, अगर आप चाहो तो करना, नहीं चाहो तो स्किप कर देना, इस तरीके से हमने आप पूरे बेसिक लेवल से एक्स्ट्रीम लेवल तक इसको कवर कर लिया, फिर भी आपको कोई अगर डाउट रह जाए तो यहां पर आपको एक ए हौता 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 है